jio का 395 plan और 1559 plan का 4G data खत्म होने के बाद क्या होगा? क्या 5G सच में एक साल तक चलेगा? नहीं चल रहा है तो Unlimited 5G के लिए क्या करें? और 4G data खत्म होने के बाद भी 5G का स्पीड वही रहेगा या घटेगा? 5G signal नहीं आ रहा है तो क्या करें? इन सारे सवालों का जवाब मैं आज आपको देने वाला हूं। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को SCRIBE जरूर करना। आप सब लोग कमेंट कर रहे थे कि jio का 395 plan में हमें six GB data four G data मिलता है और 1559 plan में twenty four GB four G data मिलता है। ये खत्म होने के बाद हमें 5G data unlimited मिलता है कि नहीं बोल के आप सब लोग कमेंट कर रहे थे, इसलिए मैं इस टॉपिक के ऊपर डिटेल video बना रहा हूँ। हाँ, मैंने कहा था कि ये मेरा आखिरी video होने वाला है बोल के फिर से video बना रहा हूँ क्योंकि आप लोग कमेंट कर रहे थे, इसलिए मैं ये video बना रहा हूँ। अगर आप कमेंट नहीं कर रहे थे तो ये video नहीं बनाता मैं। तो देखिए, मेरा ट्वेंटी फोर जीबी खत्म हो चुका है और मैं one thousand five hundred fifty nine plan recharge किया था। अब ये plan twenty four सितंबर 2024 को एक्सपायर होने वाला है और मेरा ट्वेंटी फोर जीबी खत्म हो चुका है। सिर्फ आपके लिए, सिर्फ आपके लिए मैं खत्म कर चुका हूँ। ये एक्सपेरिमेंट करने के लिए ही मैं ये डेटा को खत्म कर चुका हूँ। इस बात के लिए एक लाइक तो बनता है। video को जल्दी से फटाक से लाइक कीजिए। तो अब सीधा स्पीड टेस्ट करते हैं। उससे पहले और एक बार देखिए दोस्तों, मेरे पास जीरो के भी दिखा रहा है, मतलब वो ट्वेंटी फोर जीबी पूरा खत्म हो चुका है। अब करते हैं स्पीड टेस्ट। तो अब देख सकते हैं हमें ठीक ठाक ही स्पीड मिल रहा है। इंडोर और आउटडोर दोनों का स्पीड टेस्ट करके मैं इधर इधर लगा देता हूँ। आप देख सकते हैं इतना इतना स्पीड हमें मिल चुका है। रिजल्ट देखकर आपको पता चला होगा हमें थ्री नाइन्टी फाइव plan के अंदर eighty four days unlimited five G मिलता है और one thousand five hundred fifty nine plan में थ्री थर्टी सिक्स डेज तक Unlimited 5G मिलता है। और कुछ लोग कमेंट कर रहे थे कि भाई मुझे Unlimited 5G नहीं मिल रहा है बोल के कमेंट कर रहे थे। तो आप कमेंट करने से पहले सिग्नल के ऊपर 5G है या 4G है बोल के एक बार चेक कीजिए। अगर 4G है तो आपको सिक्सटी फोर के बी पी एस का स्पीड मिलेगा, 5G है तो आपको Unlimited 5G मिलेगा। कमेंट करने से पहले आप एक बार सिग्नल चेक करके कमेंट कीजिए। और जिनको भी ये प्रॉब्लम आ रहा है, जिनके पास 5G phone है फिर भी उनके पास 4G show हो रहा है, तो आप ये video देखें। इस video के अंदर मैं फोर्सफुली 5G कैसे करते हैं वो बता चुका हूं। आप इस video को देखिए, आपको Unlimited 5G मिलता रहेगा। अगर आप ये ट्रिक यूज करेंगे तो आपको Unlimited 5G जरूर मिलेगा। अगर ये video अच्छा लगा तो एक प्यारा सा कमेंट कीजिए। फोर्सफुली 5G कैसे करते हैं वो इस video में बता चुका हूं, आप इधर क्लिक करके उस video को देख सकते हैं। और ये रिचार्ज करते समय एक्स्ट्रा पैसा कट होता है ना, इससे बचने के लिए आप ये video देखिए। अगर आप ये video देखने के बाद रिचार्ज करेंगे तो आपका एक्स्ट्रा पैसे कट नहीं होगा। मिलते हैं अगली video में, नमस्ते।